Hello students, welcome again on my YouTube channel. I am Nisha Panwar. हम लोग यहाँ पे Partnership के बारे में स्टडी कर रहे हैं। Partnership का हमने सेकंड चैप्टर स्टार्ट किया था जो था change in profit sharing ratio among the existing partners. उसमें मैंने आपको 5 एडजस्टमेंट बताई थी जो हमें करनी होती हैं। उसमें से पहली आपकी थी determination of sacrificing and gain ratio, second आपकी थी valuation of goodwill, third accounting treatment of reserves, and the fourth valuation of capital, and the fifth revaluation of assets and liabilities. उसमें से हमने दो हमारी जो एडजस्टमेंट हैं वो कंप्लीट स्टडी कर ली हैं। उसके बाद आज जो हम टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं वो है हमारा topic accounting treatment of reserves, कि अगर आपकी बुक्स में reserves हैं तो आप उनको कैसे ट्रीट करोगे। सो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो से पहले अगर आपको कोई भी टॉपिक की वीडियो देखनी है तो उसका आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो, आज हम हमारा टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं accounting treatment of reserves and accumulated profits and losses. So student, हमारा जो आज का टॉपिक है वो है accounting treatment of reserves, accumulated profit and losses. But इसके accounting ट्रीटमेंट से पहले हम थोड़ा सा reserves के बारे में जान लेते हैं कि reserves क्या होते हैं। सो, जो बिजनेस ऑनर होता है वो अपने प्रॉफिट्स को सारा का सारा यूज़ ना करके उसमें से कुछ पार्ट अपने reserves के रूप में रख लेता है, क्योंकि उसे पता है कि फ्यूचर में उसे लाइबिलिटीज़ होंगी ताकि वो उनकी पेमेंट इजीली कर सके। अगर उसने सारा प्रॉफिट यूज़ कर लिया तो उसके बिजनेस में पैसा ही नहीं बचेगा, फिर वो अपनी लाइबिलिटीज़ की पेमेंट कैसे करेगा। तो हमारे बिजनेस में दो तरह की लाइबिलिटीज़ होती है, एक होती है नॉन लाइबिलिटी, एक होती है अननोन लाइबिलिटी। नॉन लाइबिलिटी मतलब हमें पता होता है कि ये लाइबिलिटी फ्यूचर में आनी है, और अननोन का मतलब हमें नहीं पता होता। तो जो नॉन लाइबिलिटी के लिए जो reserves बनते हैं उन्हें हम बोलते हैं प्रोविजंस, और जो अननोन लाइबिलिटी के लिए जो रिजर्व बनाते हैं उन्हें हम बोलते हैं reserves. प्रोविजंस हम कौन-कौन से बनाते हैं? Provision for doubtful debts, provision for discount on debtors, provision for depreciation. इनके बारे में हमें पता होता है कि अगर हमने एसेट्स परचेज कर रखी हैं तो हमें डेप्रिसिएशन पे करना पड़ेगा। अगर हमारे डेटर्स हैं तो हो सकता है कि कुछ डेटर्स हमारे डाउटफुल हो, कुछ हो मतलब वो लोग हमें पेमेंट ना करें, बैड डेब्ट्स हो जाएं, तो हम इनके लिए पहले से ही प्रोविजंस बना के चलते हैं। बट जो अननोन लाइबिलिटी होती है, जिनके बारे में हमें नहीं पता होता, उनके लिए हम reserves बनाते हैं कि अगर लाइबिलिटी हुई तो पेमेंट कर देंगे और नहीं हुई तो फिर हमारे बिजनेस में हमारा पैसा है, reserves में हमारा पैसा कहीं जा थोड़ी ना रहा है, वो तो एक तरह से हम एक पॉकेट से निकाल के अपना दूसरे पॉकेट में रख रहे हैं, वही तो होता है रिजर्व। तो अब अननोन लाइबिलिटी के लिए reserves बनाते हैं तो एक तरह से reserves बनाना हर बिजनेस के लिए ज़रूरी नहीं होता बनाना, बट बनाना चाहिए, इससे उसकी पोजीशन स्ट्रोंग होती है। मतलब ये होता है कि हाँ, इस बिजनेस में इतने प्रॉफिट्स हैं कि ये अपने इतने प्रॉफिट्स का इतना पार्ट अपना रिजर्व में ट्रांसफ़र कर रहा है।
ठीक है, तो ऐसे ही आप Partnership में भी होगा आपका। अगर Partnership आपकी दो तीन साल से चलती आ रही है तो आप अपने प्रॉफिट्स में से कुछ पार्ट रिजर्व में ज़रूर ट्रांसफ़र कर रहे होंगे और आपकी बुक्स में reserves होंगे। लेकिन जब जब पार्टनर अपना रेशो चेंज करना चाहते हैं, तो अब जब रेशो चेंज कर रहे हैं तो आपकी फर्म बिल्कुल रिकॉन्स्टिट्यूट हो रही है, सारी चीज़ें फिर से स्टार्ट हो रही हैं, तो reserves का भी तो कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। तो क्या करेंगे? Reserves के भी दो ऑप्शन होते हैं। जैसे आपने गुडविल के आपके दो ऑप्शन थे कि या तो वो अपनी गुडविल को एज इट इज़ रखें, उसको चेंज ही ना करें, ना बांटें आपस में, या फिर बांट के और अपना ख़त्म करें। और ऐसा ही reserves के लिए होता है कि या तो पार्टनर्स सारा का सारा reserves आपस में ट्रांसफ़र कर लें या फिर उसको अपने बिजनेस में रखें कि भाई कोई बात नहीं, हम, हम लेके क्या कर लेंगे, आगे हमारे बिजनेस में तो काम आएगा ये रिजर्व भी। तो जो फर्स्ट है कि वो लोग अपने पार्टनर्स अपने ओल्ड रेशो में reserves को डिस्ट्रीब्यूट करना चाहते हैं, तो उसके लिए आप क्या एंट्री करोगे? तो for transfer to reserves and accumulated profits के लिए हम क्या एंट्री करेंगे? आपके जो भी reserves दिए हुए हैं, reserves account debit, profit and loss का अगर क्रेडिट बैलेंस दिया हुआ है, क्रेडिट बैलेंस का मतलब क्या है कि आपके प्रॉफिट गिवन है, ठीक है, तो उसको आप डेबिट करोगे। Workman compensation reserve and investment fluctuation reserve, हम ये दो रिजर्व बनाते हैं कि वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व का मतलब है कि जो आपकी वर्कफोर्स आपके बिजनेस में काम कर रही है, अगर इनकेस फ्यूचर में वो लोग कुछ प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं और तो हम इस रिजर्व से उसको क्लेम कर सकते हैं। उसके बाद इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व का मतलब होता है कि जो आपने इन्वेस्टमेंट कर रखी है, अगर इन फ्यूचर में उसकी मार्केट वैल्यू कम या ज़्यादा होती है तो उसका आपको लॉस नहीं होगा, उसको आप अपने रिजर्व से क्लियर कर सकते हो, ठीक है। To partners capital account in their old ratio, ये जो एंट्री आप करोगे उनके ओल्ड रेशो में करोगे, ताकि आपने क्या किया है कि जितने भी रिजर्व जितने भी प्रॉफिट थे आपने सारे के सारे पार्टनर्स के अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिए। उसके बाद आप सेकेंड एंट्री करोगे जो आपके लॉसेज हैं उनके बारे में, तो उसके लिए आप रिवर्स एंट्री हो जाएगी, all partners capital account debit to profit and loss account, अगर उसका क्रेडिट डेबिट बैलेंस अगर आपको गिवन है तो, और साथ में टू डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। अब डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या होता है, ये आप लोगों ने इलेवेंथ क्लास में भी पढ़ा था कि कुछ ऐसे एक्सपेंसेस होते हैं जिनका, जिनका प्रॉफिट हमें आज नहीं मिलता, जिनका बेनिफिट हमें आज नहीं मिलेगा, आने वाले दो या तीन सालों में मिलेगा। इसके लिए सबसे बेस्ट एग्जाम्पल आपका होता है एडवर्टीजमेंट एक्सपेंसेस, कि जो आपने एडवर्टीजमेंट पे जो खर्चे किए हैं वो आज आपके बिजनेस को बेनिफिट ना दे के आने वाले कुछ सालों में आपके बिजनेस को बेनिफिट देंगे। तो इस एक्सपेंसेस को आप बोलते हो डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, और इस एक्सपेंसेस को अगर आप बैलेंस शीट में शो करते हो तो इसको फिक्टिशियस एसेट के नाम से आप डालते हो अपनी बैलेंस शीट में, और एडवर्टीजमेंट एक्सपेंसेस को हर ईयर कुछ पार्ट उसका राइट ऑफ करते जाते हैं। ये आपने इलेवेंथ क्लास में सबने पढ़ा था, ठीक है। तो इस तरीके से हम अपने reserves और प्रॉफिट्स को ट्रांसफ़र करने के लिए ये एंट्रीज हम लोग करते हैं।
Now student, workman compensation reserve, जो हमने अपने वर्कमैन के कंपनसेशन के लिए जो reserves बनाया हुआ है, आप उसका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट कैसे करोगे? तो इसके दो ऑप्शन होते हैं कि या तो आपका कोई क्लेम आए ही ना, ऐसी कोई लाइबिलिटी अराइज ही ना हो कि आपने आपको अपने वर्कमैन्स को कंपनसेशन पे करना पड़े, तो उस केस में तो आपको कुछ नया करने की ज़रूरत नहीं है। जो अभी तक मैंने आपको एंट्री बताई थी कि workman compensation reserve account debit to partners capital account in their old ratio, आप वो एंट्री करके अपना रिजर्व ट्रांसफ़र कर दोगे। बट सेकंड जो केस है, when claim against workman compensation exist, अगर कोई लाइबिलिटी अराइज हो जाती है तो आप उसको कैसे करोगे? उसके भी तीन डिफरेंट डिफरेंट केस हैं कि या तो आपकी लाइबिलिटी उतनी ही आती है जितने आपके रिजर्व है, या फिर आपकी लाइबिलिटी उतनी आती है जितने आपके रिजर्व, मतलब आपके रिजर्व से कम आपकी लाइबिलिटी आती है, या फिर आपके रिजर्व से ज़्यादा लाइबिलिटी आती है। तो इन तीनों केसेस में आप क्या क्या एंट्री करोगे? तो फर्स्ट आपका केस है कि estimated workman compensation claim is equal to workman compensation reserve, कि आपका जो क्लेम आया है वो आपके रिजर्व के बिल्कुल इक्वल है। तो क्या करोगे आप? सारा का सारा रिजर्व अपने जो आपका प्रोविज़न है उसके अंदर डाल के अपना क्लेम कंप्लीट कर दोगे। तो workman compensation reserve account debit to provision for workman compensation claim account. आपने क्या किया, आपने प्रोविज़न बना दिया और आप, आ, आपने जो आपका क्लेम आया था उसकी पेमेंट कर दी। इसके बाद सेकेंड केस है कि estimated workman compensation claim is less than workman compensation reserve, कि आपका जो क्लेम आया है वो आपके रिजर्व से कम अगर होता है तो आप क्या करोगे, जितना आपका क्लेम आया है उतना अमाउंट तो आप अपने प्रोविज़न में ट्रांसफ़र कर दोगे और बाकी का जो बचेगा वो आप अपने partners के कैपिटल अकाउंट में उनके ओल्ड रेशो में डिस्ट्रीब्यूट कर दोगे। तो उसके लिए एंट्री क्या होगी, workman compensation reserve account debit to provision for workman compensation claim to partners capital account, और आप नरेशन डाल दोगे being surplus of W C R transfer to partners capital account, के जो आपका सरप्लस था आपके रिजर्व का वो आपने अपने partners के कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया। इसके बाद आपका थर्ड केस आता है estimated workman compensation claim is more than workman compensation reserve, कि आपका जो क्लेम आया है वो आपके रिजर्व से ज़्यादा है, तो आप क्या करोगे? तो देखो जितना आपका रिजर्व है उतना तो आप ट्रांसफ़र कर दोगे प्रोविज़न में, उसके बाद जो एक्स्ट्रा जो क्लेम होता है वो आप अपने रिवैल्यूएशन अकाउंट से ट्रांसफ़र करोगे। उसके लिए आप अपने रिवैल्यूएशन अकाउंट को आप डेबिट करोगे और जब आप नरेशन डालोगे वो डाल दोगे being estimated claim debited to W C R and revaluation account. Entry आप क्या करोगे, workman compensation reserve account debit, revaluation account debit to provision for workman compensation claim account. ठीक है, उसके बाद जो रिवैल्यूएशन में ये जो आपका लॉस हुआ है, एक तरीके से ये लॉस ही तो है कि आपको पे करना पड़ा, आपके पास reserves इतने नहीं थे कि आप अपना क्लेम पूरा कर पाते, तो आप क्या करोगे, ये जो लॉस आपका हुआ है ये आप अपने partners के अकाउंट में transfer कर दोगे। तो partners capital account debit to revaluation account being loss transfer to partners capital account. तो वर्कमैन कंपनसेशन के ये आपके तीन केसेस होते हैं, मतलब चार केसेस हैं कि या तो आपका क्लेम आए ही ना, और अगर आता है तो इक्वल आए तो क्या करोगे, ज़्यादा आए तो क्या करोगे, और कम आए तो क्या करोगे। अब इसको और अच्छे से समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल लेते हैं जिससे आपके इसके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। Now student, here the example A, B, C sharing profits and losses in the ratio of 4 ratio 3 ratio 2 decides to share the future profits and losses in the ratio 2 ratio 3 ratio 4 with effect from 1st April 2019 and extract of their balance sheet as at 31st March 2019 is liability में आपका दिया हुआ है workman compensation reserve 90,000 के। Show the accounting treatment under the following cases. First case है आपका if there is no claim, कि अगर कोई भी क्लेम नहीं आता है तो if a claim on account workman compensation is rupees 45,000, अगर आपका 45,000 का क्लेम आता है। थर्ड केस है कि अगर आपका क्लेम 99,000 का आता है। एंड द फोर्थ केस है कि अगर आपका क्लेम 90,000 का आता है तो क्या एंट्री आप करोगे। तो सबसे पहले हम लोग हमारा फर्स्ट केस लेते हैं कि अगर आपका कोई भी क्लेम नहीं होता है तो आप क्या करोगे। तो हम क्या करते हैं, हम सारा का सारा रिजर्व अपने partners के कैपिटल अकाउंट में transfer कर देंगे। तो उसके लिए आप एंट्री करोगे workman compensation reserves account debit. आपके पार्टनर कौन कौन है, ए बी सी, तो to A's capital, to B's capital account and to C's capital account. आप क्या करोगे, आपका जो 90,000 का रिजर्व है वो उनके 4 रेशो 3 रेशो 2 जो ओल्ड रेशो है उसमें डिस्ट्रीब्यूट कर दोगे। तो आपका अमाउंट आएगा, यहाँ पे आ जाएगा 40,000, इधर आ जाएगा 30,000 एंड सी के अकाउंट में आपका चला जाएगा 20,000। तो ये तो आपका हो गया फर्स्ट केस कि अगर कोई भी क्लेम नहीं होता है तो हम सारा का सारा रिजर्व अपना transfer कर देंगे partners के कैपिटल अकाउंट में। सेकंड आपका केस है कि अगर 45,000 का क्लेम अगर आपको होता है तो, तो हमारे रिजर्व तो 90,000 के हैं, क्लेम आपका सिर्फ 45 का हुआ है, तो बाकी का जो 45 बचेगा वो हम क्या करेंगे, अपने partners के कैपिटल अकाउंट में transfer कर देंगे। तो इसके लिए हम एंट्री करेंगे workman compensation reserve account debit to, पहले तो अपना प्रोविज़न में ट्रांसफ़र करेंगे जो फोर्टी फाइव थाउजेंड आपका क्लेम आया है, provision for workman compensation claim account, फिर आपके जो बचेगा वो आप अपने पार्टनर्स के अकाउंट में डाल दोगे। तो to A's capital account, to B's capital account and to C's capital account. ठीक है, तो यहाँ पे आपका नाइन्टी थाउजेंड है और रिजर्व, अ, जो आपका प्रोविज़न जाएगा वो आपका चला जाएगा फोर्टी फाइव थाउजेंड। अब बाकी के आपके बचे फोर्टी फाइव थाउजेंड, तो उसको आप पार्टनर्स में four ratio three ratio two में ट्रांसफ़र कर दोगे। तो यहाँ पे आपका अमाउंट ए के अकाउंट में आपका जाएगा ट्वेंटी थाउजेंड, बी के अकाउंट में आपका जाएगा फिफ्टीन थाउजेंड एंड सी के अकाउंट में आपका जाएगा टेन थाउजेंड। देन हमारा थर्ड केस है कि जब आपका क्लेम नाइन्टी नाइन थाउजेंड का हो, कि आपके रिजर्व सिर्फ नाइन्टी थाउजेंड के हैं बट आपका क्लेम नौ हज़ार रुपये ज़्यादा हो रहा है। तो मैंने आपको बताया था कि हम लोग क्या करते हैं, रिवेल जो हमारा लॉस है उसको रिवैल्यूएशन अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो इसके लिए हम क्या एंट्री करेंगे, हम लोग करेंगे workman compensation reserve account debit, फिर revaluation account debit to work, sorry provision for आएगा यहाँ पे, provision for workman compensation claim account. ठीक है, तो कितना क्लेम आपका आया, आपका आया टोटल नाइन्टी नाइन थाउजेंड का, तो नाइन थाउजेंड का आपका लॉस हुआ और नाइन्टी थाउजेंड के आपके रिजर्व्स आपके पास थे। अब आप क्या करोगे, ये जो नाइन थाउजेंड जो आपका है इसको आप अपने पार्टनर्स के अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दोगे, या क्यों, बिकॉज ये आपका लॉस है। ठीक है, तो एंट्री क्या करोगे, sorry partners A's capital account debit, B's capital account debit, C's capital account debit to revaluation. ठीक है, तो इसकी एंट्री आप नाइन थाउजेंड से करोगे और नाइन थाउजेंड को उनके four ratio three ratio two में डिस्ट्रीब्यूट कर दोगे, तो ये आपका आ जाएगा four thousand, three thousand and two thousand. Now हमारा जो फोर्थ केस है वो है कि अगर क्लेम आपका नाइन्टी थाउजेंड होता है, मतलब जितने आपके रिजर्व हैं उतना का उतना आपका क्लेम हो गया, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम सारा का सारा जो आपका रिजर्व है वो प्रोविज़न में ट्रांसफ़र कर दोगे आप। तो workman compensation reserve account debit To provision for workman compensation claim account. तो ये पूरा की पूरी जो आपकी एंट्री हो जाएगी नाइन्टी थाउजेंड रुपीज़ से हो जाएगी। तो अगर आपका वर्कमैन कंपनसेशन के क्लेम आते हैं कम या ज़्यादा या इक्वल, तो आप उसको इस तरीके से ट्रीट करोगे। एंड वन थिंग कि रिवैल्यूएशन अकाउंट क्या होता है, ये क्वेश्चन आप लोगों के माइंड में आएगा कि हम रिवैल्यूएशन क्यों ले रहे हैं। तो रिवैल्यूएशन अकाउंट होता है कि जहाँ पे आप अपनी एसेट्स और अपनी लाइबिलिटीज़ को रिवैल्यूएट करते हो कि अगर आपका लाइबिलिटी या एसेट में किसी तरीके का लॉस हुआ है, आपकी एसेट की वैल्यू कम हो गई है या फिर आपकी एसेट की वैल्यू बढ़ गई है, तो आपका प्रॉफिट लॉस हुआ ना। ऐसे ही अगर आपकी लाइबिलिटी बढ़ गई है, लाइबिलिटी कम हो गई है, तो उसके लिए हम रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाते हैं और वहाँ पे जब आपका ओवरऑल प्रॉफिट या लॉस निकलता है तो उसको पार्टनर्स के अकाउंट में ट्रांसफ़र करते हैं। तो यहाँ पे भी वही हुआ है कि आपने reserves बनाए हुए थे, ठीक है, तो reserves आपके लाइबिलिटी में शो होते हैं, तो लाइबिलिटी आपकी इंक्रीज हो गई, आपकी लाइबिलिटी बढ़ गई है नाइन थाउजेंड रुपीज़ से, तो ये एक तरीके से आपका लॉस है, इसीलिए हमने इसको रिवैल्यूएशन अकाउंट में ट्रांसफ़र किया है। रिवैल्यूएशन अकाउंट के बारे में और डिटेल में हम हमारी नेक्स्ट वाली वीडियो में पढ़ेंगे। अभी फ़िलहाल सिर्फ आपको इतना पता होना चाहिए कि रिवैल्यूएशन अकाउंट बनता है सिर्फ आपकी एसेट्स और लाइबिलिटीज़ को रिवैल्यूएट करने के लिए कि अगर उनसे किसी तरीके का लॉस होता है या किसी तरीके का प्रॉफिट होता है तो उसको हम अपने पार्टनर्स के अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देते हैं ओवरऑल प्रॉफिट या लॉस निकाल के, ठीक है। एंड जो हमारा अभी आगे का जो टॉपिक है इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व के बारे में, जैसे हमने वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व का किया कि अगर कम या ज़्यादा होता है तो हम उसको कैसे ट्रीट करते हैं, सेम ऐसे ही हम लोग इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व का भी करते हैं कि अगर आपकी इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएट करती है, अगर आपकी इन्वेस्टमेंट कम या ज़्यादा हो जाती है, उसकी जो मार्केट वैल्यू है, तो आप उसको फिर कैसे, उसको कैसे ट्रीट करोगे, ठीक है। और उसके बाद आपका एक लास्ट टॉपिक बचता है रिजर्व का, जिसमें कि अगर आप अपने reserves को ट्रांसफ़र नहीं करना चाहते हो, आप चाहते हो कि आप अपने reserves को कंटिन्यू रखोगे अपने बिजनेस में, तो उसको कैसे ट्रीट करेंगे। तो ये जो हमारे टॉपिक बच गए इनके बा-, इनके बारे में हम हमारी नेक्स्ट वीडियो में स्टडी करेंगे। Thank you.